हमारा इसके जो अगला सवाल था, जो तीन सवाल मैंने पहले करवाया, चौथा सवाल ये है हमारे पास four sine four thirty plus cos sixty, ये हमें कोई सवाल दिया है। हमने इसका लेफ्ट हैंड साइड लिया, यानी कि बायां पक्ष लिया, फोर ऐसा का ऐसा, हमने यहाँ पे साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, इसकी पावर चार चल, चल रही है, प्लस कॉस साठ की वैल्यू हमने रखी, माइनस ऐसा का ऐसा, थ्री ऐसा का ऐसा, बड़ा कोष्टक, हमने कॉस पैंतालीस का मान रखा और उस पर स्क्वायर लगाया, माइनस साइन नब्बे का मान एक और उसका होल स्क्वायर और कोष्टक हमारा बंद। फोर ऐसा का ऐसा, वन की पावर अगर फोर करते तो वन ही होता है, टू की पावर फोर यानी सिक्सटीन। ये ना करते कि टू, हम, हमें, हमने दो को चार से गुणा किया तो आठ। कई छात्र क्या करते हैं दो को चार, भाई यहाँ दो की पावर चार है यानी कि two multiply two multiply two then multiply two, तो वो हमारा कितना होगा सिक्सटीन होगा, plus one by two minus three हमारा चल रहा है, जो चल रहा है वो ऐसा का ऐसा ही है। फिर जो हमारा नेक्स्ट जो कोष्टक था उसमें वन का होल स्क्वायर वन होता है एंड रूट टू का स्क्वायर टू होता है, क्योंकि रूट टू मल्टीप्लाई और रूट जो टू होता है वो टू होता है, और देन माइनस वन ऐसा का ऐसा, फोर ऐसा का ऐसा, सोलह और दो में जो हमने एलसीएम लिया वो सिक्सटीन प्राप्त हुआ, तो सोलह के पहाड़े में सोलह एक बार और वन मल्टीप्लाई वन कितना हो गया वन, प्लस दो के को के टेबल में हमने सिक्सटीन देखा तो आठ बार आया और आठ को वन से मल्टीप्लाई किया तो आठ माइनस थ्री, और इसी प्रकार एक और दो का भी एलसीएम लिया तो हमें ये चीज़ प्राप्त हुई है। चार के पहाड़े में सोलह चार बार आता है, आठ और एक नौ हो गया, माइनस के तीन, एक में से दो गया तो माइनस का वन बचेगा और बटा हुआ दो, माइनस और माइनस को मल्टीप्लाई किया तो प्लस हो गया। फिर देन चार और दो का हमने लघुत्तम लिया तो चार प्राप्त हुआ और हमारे को प्राप्त हुआ कि नौ प्लस दो के पहाड़े में चार कितनी बार आता है दो बार और दो तिया छः, तो नौ और छः होता है पंद्रह और ये हमारा आंसर आता है आर एच एस, यानी कि एल एच एस बराबर आर एच एस हमारा आंसर प्रूव्ड होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये कि यदि थीटा का मान पैंतालीस हो तो हमें इसका मान ज्ञात करना है। अब हमें बहुत अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि हमें यहाँ पे थीटा का मान पुट करके देखना है। तो वन माइनस के कॉस टू ऐसा का ऐसा, और हमें यहाँ पे थीटा का मान पुट कर दिया फोर्टी फाइव और साइन टू और थीटा की वैल्यू हो गई फोर्टी फाइव। तो वन माइनस के कॉस फोर्टी फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया तो नाइन्टी और साइन नीचे भी कितना हो गया नाइन्टी हो गया। कॉस नाइन्टी की वैल्यू ज़ीरो होती है, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है। ज़ीरो का कोई मतलब नहीं क्योंकि वन में से ज़ीरो जाएगा तो वन ही बचेगा और वन में वन का भाग लगाया जाएगा तो वन ही प्राप्त होगा। वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि यदि ए का मान साठ डिग्री और बी का मान तीस डिग्री है तो हमें सिद्ध करना है कि cot A minus B is equal to cot A cot B plus one और cot B minus cot A.
ये हमें मान पूछा था। तो यहाँ पर हमने क्या करा, देखिए कि यहाँ पर हमसे पूछा कि लेफ्ट हैंड साइड लिया कॉट ए माइनस बी, तो ए की वैल्यू कितनी थी साठ थी और बी की वैल्यू कितनी थी तीस थी, तो कितना प्राप्त हुआ कॉट तीस प्राप्त हुआ और कॉट तीस की वैल्यू कितनी आती है हमारे पास रूट थ्री आती है। उसी प्रकार उसी प्रकार अब हम देखते हैं कि यहाँ पर आर एच एस देखते हैं। तो इसका आर एच एस हमने देखा तो आर एच एस में हमने ये देखा कि इसमें कॉट आर एच एस में आपको बताती हूँ कि क्या था आर एच एस, कि आर एच एस हमारा था cot A cot B plus one और नीचे था cot B minus cot A, यानी कि हमारा सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य रहा है वहाँ पर हमें सिर्फ मान पुट करना है। मैंने इस आर एच एस में मैंने सिर्फ और सिर्फ मान पुट किया, जहाँ साठ की वैल्यू कॉट की वन अपॉन रूट थ्री रखी एंड कॉट तीस की वैल्यू रूट थ्री रखी, देन प्लस वन और नीचे इन दोनों की वैल्यू रख दी। रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, कट हुआ तो वन बचा and then plus one plus one upon upon करा हम लोगों ने। तो अपॉन में हमने देखा कि नीचे हमने एलसीएम लिया कि वन एंड रूट थ्री का एलसीएम लिया तो रूट थ्री आया। वन के अगर टेबल में रूट थ्री देख तो रूट थ्री बार आता है, इस रूट थ्री को इस रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री प्राप्त हुआ, माइनस इस रूट थ्री जो है ये ये रूट थ्री के टेबल में एक ही बार आएगा और एक को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा, तो वन एंड वन टू हो गया, थ्री में से वन गया टू बाई रूट थ्री, तो ये कैंसिल हो गया टू से टू, तो बचा कितना रूट थ्री, यानी कि हमारा एल एच एस भी रूट थ्री और आर एच एस भी हमारा रूट थ्री है। तो हमें प्राप्त हो जाता है यहाँ पर एल एच एस बराबर R H S, hence proved. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन कि यदि x की वैल्यू तीस है तो हमें ये चीज़ सिद्ध करनी है। यहाँ पर दो क्वेश्चन दे रही हूँ मैं और इन दोनों क्वेश्चनों में आपको x की वैल्यू रखकर बतानी है। ये सवाल बोर्ड के अंदर 2013 या किसी में आया था कि जहाँ पर कोई x की वैल्यू पुट करनी थी और आपको अपना क्वेश्चन को सॉल्व करना था और उसका आंसर प्राप्त करना था। तो यहाँ पर देखा कि जहाँ जहाँ x है वहाँ हमें x की वैल्यू तीस पुट करनी है, तो साइन थ्री और x की जगह तीस वैल्यू पुट करी बराबर three sine thirty minus four sine ऐसा का ऐसा, और इस x की वैल्यू हमने कितनी रख दी यहाँ पर तीस, और इस पर कितना चल रहा है इसका होल क्यूब चल रहा है।
साइन इसको ये हुआ थर्टी को थ्री से करा तो नाइन्टी हुआ, थ्री ऐसा का ऐसा, साइन तीस की वैल्यू एक बटा दो माइनस चार, साइन तीस की वैल्यू एक बटा दो और इसकी पावर कितनी चल रही है, तीन चल रही है। साइन नब्बे की वैल्यू एक होती है, थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया three by two minus four, one का क्यूब वन होता है और दो का क्यूब आठ होता है, चार को आठ से कट किया तो दो आया, फिर वही बटे का राशि का हमने लघुत्तम लिया तो हमारे पास एक प्राप्त हुआ, यानी कि जो एल एच एस था वो आर एच एस था और हमें इससे क्या हुआ, हैंस प्रूव्ड हुआ। उसी प्रकार क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, ये सॉरी इसी में सेकंड था, इसी का सेकंड देखिएगा कि एक्स की वैल्यू वही आपको थर्टी रखनी है और जब आपको एक्स की वैल्यू से थर्टी रखनी है तो यहाँ पर हमने देखा कि कॉस टू एक्स की जगह हमने थर्टी रखा, साठ बना, कॉस साठ की value one by two, one में से हाफ कैंसिल हुआ तो हाफ बचा बाई टू ये हुआ तो इसका वन बाई फोर, वन का एलसीएम वन और फोर का टू, एंड दोनों तरफ L S L H S बराबर आर एच एस है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर लास्ट आठवां, जो कि बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। एक्स का मान आपको ज्ञात करना है, ये कुछ दिया हुआ है कि साइन टू एक्स ऐसा, क्योंकि इस पर एक्स का मान ज्ञात करना हुआ ऐसा का ऐसा, साइन थर्टी की value root three by two, cos thirty की value root three by two minus cos sixty की वैल्यू और साइन थर्टी की वैल्यू भी दी गई है। यहाँ पर रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री, मैंने आगे भी बताया था आपको, और टू से टू को मल्टीप्लाई किया तो फोर, वन को वन से मल्टीप्लाई किया वन, टू को टू से मल्टीप्लाई किया फोर, वही एलसीएम लिया तो चार एलसीएम आया, तीन माइनस एक दो, दो एक कम दो, दो दूनी चार। अब हमें ये देखना है कि साइन टू एक्स किसके बराबर आया, एक बटा दो के, बट हमें तो यहाँ मान किसका ज्ञात करना है, एक्स का ज्ञात करना है। तो हमें पता होना चाहिए कि सारणी में साइन, क्योंकि यहाँ साइन है तो साइन में देखेंगे, अगर यहाँ कॉस होगा तो कॉस में देखेंगे। तो एक बटा जो दो होता है वो साइन में किसकी वैल्यू होती है, तीस की होती है। तो दोनों तरफ साइन हटाया तो two x is equal to तीस और टू को हमने तीस से कट किया, दो एक कम दो बचा एक, गया पीछे तो बन गया दस, दो पंजे दस, तो एक्स की वैल्यू आती है पंद्रह। मैं आप सभी छात्र छात्राओं से निवेदन करती हूँ जो इस वीडियो को देख रहे हैं, इस लॉकडाउन के अंदर कम से कम अब इतने लापरवाह ना हो, क्योंकि कभी भी एग्ज़ाम की डेट डिक्लेयर हो सकती है। तो आप लोग कम से कम अब पढ़ना शुरू कर देना, क्योंकि अब समय ज़्यादा नहीं रहा है। तो जो भी वीडियो बना के मैं बना रही हूँ, जो दे रही हूँ, ये आपको अवेलेबल करा रही हूँ। इन वीडियो को देखें ताकि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप लोग समझ सकें और इस बिहाफ पर आप सारे सवाल कर सकें। Thank you.